Hi guys, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और आज हम अपनी V40 list में एक चेंज करने वाले हैं, जिसमें हम एक स्टॉक को आज अपनी V40 जो हमारी ग्रेट स्टॉक्स ऑफ लिस्ट है उसमें से Britannia इंडस्ट्रीज को निकाल रहे हैं। मैं आपको रीज़न बताऊंगा उसका कि हमने इसको क्यों निकाला है, और दूसरे एक स्टॉक को हम इसमें एंटर करा रहे हैं तो उसको भी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले Britannia इंडस्ट्रीज को निकालने का मैं आपको रीज़न बता देता हूं। सबसे पहले एक बार इसका चार्ट देख लेते हैं। चार्ट के हिसाब से तो ये 200 डे मूविंग एवरेज के आसपास ट्रेड कर रहा है और यहाँ पर ये 200 डे मूविंग एवरेज के पास की सपोर्ट भी ले रहा है। तो चार्ट में एज सच कोई प्रॉब्लम मुझे नजर नहीं आती, लेकिन जब इसके फंडामेंटल्स देखते हैं तो फंडामेंटल्स में एक मेजर चेंज आया है। जो सितंबर क्वार्टर के जब जो बैलेंस शीट है, सितंबर half yearly balance sheet actually अब पोस्ट होती है। पहले half yearly balance sheet post करने की जरूरत नहीं होती थी, ईयरली बैलेंस शीट होती थी, लेकिन अब हाफ ईयरली बैलेंस शीट को पोस्ट करना वो मैंडेटरी कर दिया गया था पिछले कुछ टाइम से। तो उसमें जो चेंजेस आए निकलकर वो बाकी सब कुछ तो ठीक है, लेकिन जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो 0.92 हो गई है Britannia की, जो इससे पहले इतनी नहीं थी। तो 0.92 का मतलब क्या होता है कि 92% डेट है, यानी कि अगर 100 रुपीज शेयर होल्डर्स के हैं तो 92 रुपीज हमने बैंक से उधारी लिए हुए हैं एज ए लोन। तो ये 92% लोन कभी भी हमारे हिसाब से अच्छा नहीं होता, क्योंकि जैसा कि मैं पहले बता चुका हूं कि V40 list जो है अपनी, उसमें जितने भी स्टॉक्स हैं वो ऑलमोस्ट सारे ही स्टॉक डेट फ्री स्टॉक्स हैं और डेट फ्री कंपनीज हैं। तो क्योंकि हमारा ये एक फोकस उन क्वालिटी कंपनीज पर रहता है जो एक बहुत अच्छी रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड दें और साथ में उनका डेट टू इक्विटी रेशियो भी ऑलमोस्ट जीरो हो। तो यहाँ पर जब ये एक चेंज आया है तो इसको हमें बाहर का रास्ता दिखाना जरूरी था। आप अगर देखोगे तो मार्च 2019 में जो बोरोइंग थी वो 156 करोड़ थी और जो कि अपने रिजर्व थे वो 4229 करोड़ थे, जो कि सिर्फ 3% था। यानी कि जो बोरोइंग थी वो अपने शेयर होल्डर्स के फंड के कंपैरिजन में सिर्फ 3% था और 3% is okay, less than 4% था। तो इतना चलता है हमेशा। और मार्च 2020 में भी यहाँ पर देखा गया था कि इन्होंने काफ़ी ज़्यादा बोरोइंग्स ली थी, तो ये भी एक बार को हमने मान लिया था कि शायद यहाँ पर फिक्स्ड एसेट्स बहुत ज़्यादा ये लोग इंक्रीज करेंगे या कुछ ऐसा होने वाला होगा, और उसका इम्पैक्ट यहाँ पर Investment में नज़र भी आ रहा था कि यहाँ पर Investment में यहाँ पर बढ़ोतरी हुई है। तो ये हमने मान लिया कि इन्होंने कुछ Investment की होगी जिसके लिए इन्होंने लोन लिया और यहाँ पर Investment को बढ़ा दिया, जो पिछले साल के कंपैरिजन में यहाँ पर ज़्यादा हुआ था। तो ये भी चीज़ एक बार को एक्सेप्ट कर ली। वैसे मैं इस चीज़ को आ, हमेशा गलत ही मानता हूं कि अगर हमने Investment की है तो वो बोरोइंग के बेस पर की जाए। बोरोइंग के बेस पर आ, मैं सिर्फ और सिर्फ फिक्स्ड एसेट्स को इंक्रीमेंट देना ज़्यादा सही समझता हूं, लेकिन Investment में अगर इन्होंने किसी दूसरी कंपनी में कुछ Investment की होगी तो उसको ठीक है, उसकी डिटेल में हम जाकर बाद में पता कर सकते थे। लेकिन अभी जब आफ्टर 6 मंथ, जब मार्च 2020 के बाद सितंबर 2020 के जो इन्होंने बैलेंस शीट पोस्ट की, उसमें रिजर्व को इतना इन्होंने कम कर दिया, ऑलमोस्ट 1700 1800 करोड़ से कम कर दिया और डेट को इतना ज़्यादा बढ़ा दिया। यानी कि आप ये देखो कि डेढ़ साल के अंदर अंदर 18 मंथ्स के अंदर अंदर जो रिजर्व और बोरोइंग का रेशो था वो टोटली बिल्कुल ही चेंज हो गया। अब देखो यहाँ पर मेरा मानना ये होता है कि इसका अंदर डीप डाउन जाके एनालिसिस की जा सकती है, लेकिन मैं एक चीज हमेशा से मानता हूं कि जो V40 list है ना वो फाइनेस्ट कंपनीज होनी चाहिए, जिससे उनके बारे में, कंपनीज के बारे में रोज रोज पढ़ने की जरूरत ना पड़े और जैसे ही उनके टेक्निकल चार्ट्स हमें आ, आ, एक कोई भी सजेशन दें कि यहाँ पर टेक्निकली ये चार्ट यहाँ से अपमूव नजर आता है, क्योंकि ट्रेडिशनल चार्ट पैटर्न है या मोमेंटम चार्ट पैटर्न है या कुछ भी चार्ट पैटर्न है, तो हम इमीडिएटली उसमें एग्जैक्टली सेम पॉइंट पर पोजीशन बना सकें और वहां पर एक हेल्दी, एक अच्छा ट्रेड ले सकें। आ, लेकिन जब यहाँ पर इसकी सिचुएशन इतनी खराब हो गई है तो कोई मतलब नहीं है। देखो टीम इंडिया में भी कोई अगर player for the time being बेकार परफॉर्म करता है तो उसको थोड़े दिन के लिए रेस्ट पर अलग रख दिया जाता है और दूसरे प्लेयर को एंट्री दिला दी जाती है। तो यहाँ पर मैं इसको ऐसे ही बोल रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि Britannia का बिजनेस खराब हो गया है या Britannia का टेक्निकल चार्ट पैटर्न खराब है, लेकिन अगर कोई चीज सामने नजर आ रही है ना तो उसको इग्नोर नहीं किया जा सकता, मैं उसको इग्नोर नहीं कर सकता। तो यहाँ पर मैं इसको एग्जिट कर रहा हूं और इसका सिंपल सा रीजन यही है, बाकी दूसरा कोई रीजन नहीं है। अब अगर इसके टेक्निकल चार्ट पैटर्न की बात करें तो मैंने बता दिया है आपको। सेकंड, मैं इसको अगर हम एग्जिट कर रहे हैं तो दूसरी किस कंपनी को एंटर कर रहे हैं वो भी मैं आपको बता देता हूं। दूसरी कंपनी है हमारी Bajaj holding and investment limited. ये बजाज ग्रुप की कंपनी है और इसकी जो बेसिकली सब्सिडरी कंपनीज हैं वो बजाज फिनसर्व है, जिसकी subsidiary company again Bajaj finance है और इसकी होल्डिंग हमारी बजाज ऑटो में भी है। तो ये एक होल्डिंग कंपनी है बजाज ऑटो की, बजाज फिनसर्व की एंड बजाज फाइनेंस की, और जो कि वो तीनों ही कंपनीज बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही हैं। तो इस कंपनी को हमने V40 list में शामिल कर लिया है और हमने Britannia को निकाल दिया है। अब Bajaj holding and investment limited के अगर चार्ट पैटर्न की बात करें, वैसे अगर इसके बारे में आपको डिटेल में पूरी वीडियो देखनी है तो आप यहाँ पर ऊपर के लिंक पर जाकर आप देख सकते हो इसको। मैं बाद में भी इसका लिंक दे दूंगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इस पर्टिकुलर वीडियो का लिंक दे दूंगा। अब अगर इसके बारे में हम बात करें Bajaj Holding का, एक बार हम चार्ट देखें तो बहुत ही क्लासिकल चार्ट पैटर्न इसमें बनता है जिसको फ्लैग पैटर्न कहते हैं। मैं इसको पूरा हटा देता हूं, फिर एक बार आपको दिखा देता हूं। इसको पोल विद फ्लैग पैटर्न कहते हैं। तो ये एक स्टीप हाइक होनी चाहिए, स्टीप हाइक के दौरान ये पोल बना और उसके बाद में ये एक फ्लैग पैटर्न है जो कि यहाँ से इस तरीके से देखा जाता है कि ये एक फ्लैग पैटर्न इस तरीके से बनता है। और जनरली क्या होता है कि जब कोई फ्लैग पैटर्न से चीज निकलती है तो यहाँ पर यहाँ से भी ले सकते हैं, ऊपर से भी ले सकते हैं और इसको हम यहाँ से भी ले सकते हैं, क्योंकि वहां से बहुत ज़्यादा हमारी ये ऊपर की टच नहीं होती जो कैंडल्स हैं, तो बेसिकली इसको यहाँ से भी लिया जा सकता है और ऊपर से भी लिया जा सकता है, दोनों एक ही बात है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। और पोल पैटर्न में क्या होता है, जब पोल विद फ्लैग पैटर्न बनता है तो इस पोल को जितनी डेप्थ होती है इतनी ही इसके बेस से उठाकर ऊपर लगाई जाती है और देखा जाता है कि इसका टारगेट क्या होना चाहिए। तो इसका जो टेक्निकल टारगेट इस फ्लैग विद पोल पैटर्न बनता है वो 4170 बनता है, 4165-70 के आसपास बनता है। तो ये 4160 है एग्जैक्टली। तो अगर हम करंट प्राइस से देखें तो इसके अंदर कितनी मूवमेंट अभी बचती है वो हम देख लेते हैं। करंट प्राइस से अगर इसको कंसीडर किया जाए और ऊपर तक ले जाया जाए तो ये 32% के आसपास का यहाँ से गेन नजर आता है। और क्योंकि ये एक मोमेंटम ट्रेडिशनल चार्ट पैटर्न होता है, ये काफी फास्ट होता है जनरली, तो यहाँ से ये काफी फास्ट ऊपर की तरफ जा सकता है। आप एक चीज अगर और देखोगे तो इस पूरे कंसोलिडेशन के दौरान यहाँ पर वॉल्यूम डिम हो गई है और जब ये चार्ट पैटर्न ऊपर जा रहा था लगातार तो वॉल्यूम काफी ज्यादा थी। तो ये एक मिडवे होता है ऊपर तक रैली जाने में। और वैसे भी अभी भी ये लाइफ टाइम हाई से ऊपर नहीं गया है, लाइफ टाइम हाई से काफी नीचे है, तो इसमें वो स्कोप भी बाकी है ऊपर जाने का। तो आज की वीडियो में मैं यही चीज कहना चाह रहा था कि Britannia को निकालने के रीजंस हैं, क्योंकि वो हमारी कंडीशंस को आज की डेट में मीट नहीं कर रही है। Bajaj Holding की कंडीशंस मीट होती हैं, सारी कंडीशंस मीट होती हैं, उसके लिए आप इस पर्टिकुलर वीडियो को जरूर देख लें Bajaj Holding and Investment की, जिसके जिसमें मैंने पूरी डिटेल बताई हुई है कि इसका क्या बिजनेस है और क्या नहीं है। तो उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि हमने इसको V40 की लिस्ट में क्यों शामिल किया है। सेकंड एक और पॉइंट जो है वो ये कि Bajaj Holding यहां पर एक ट्रेडिशनल चार्ट पैटर्न भी फॉर्म कर रहा है जो कि 32% का यहां से सीधा-सीधा अपसाइड दिखाता है। और अगर 32% अपसाइड में अगर 5-6 महीने भी लग जाते हैं तो भी इसमें कोई बुराई नहीं होती, ये एक अच्छी खासी रिटर्न होती है। लेकिन जैसा कि मैं Disclaimer में हमेशा कहता हूं कि आपको जो भी डिसीजन लेना है वो अपने सोच के हिसाब से लेना है, अपनी समझ के हिसाब से लेना है। मेरा पर्पज यहां पर आपको समझाना है और सिखाना है। तो कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए मजे करो यार।